नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आपको पता होगा Suez Canal के बारे में बहुत ज्यादा चर्चा हो रही है आजकल, और इसका मेन कारण है कि ये जो इतना बड़ा शिप है 400 मीटर लॉन्ग एवर गिवन, ये ब्लॉक कर दिया है पूरा Suez Canal का रास्ता, जिसकी वजह से ऐसा बताया जा रहा है कि कुछ हफ्ते भी लग सकते हैं इसको यहां से निकालने में। इसके ऊपर हमने ऑलरेडी कई सारे वीडियोस देखे हैं, लेकिन आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से ये जो पूरा Suez Canal है वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो आज मैं आपको बताने वाला हूं suez crisis के बारे में, जो कि 1956 में बहुत बड़ा इवेंट हुआ था। क्योंकि अगर आप ये पूरा मैप देखोगे, egypt का यहां पर आपको देखने को मिल रहा होगा, ये कैपिटल है कैरो। राइट साइड में ये वाला जो पूरा पेनिनसुला जैसा दिख रहा है इसको कहते हैं सिनाई पेनिनसुला, ये भी egypt का पार्ट है। तो ऑब्वियस सी बात है, पहला तो आपके मन में क्वेश्चन आना चाहिए कि ये जो Suez Canal यहां से लेकर ये जो पूरा 192 किलोमीटर लॉन्ग है यहां से यहां तक पूरा, तो ये तो ऑब्वियस सी बात है egypt का होना चाहिए था। लेकिन यहां पर इसका history क्या रहा है, कौन इसको कंट्रोल करता था? egypt ने 1956 में ये जो पूरा वॉर हुआ था, प्रॉब्लम्स हुई थी, क्राइसिस हुआ था, इसको किस तरह से ले लिया, यूएस का क्या रोल था, हर एक चीज बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है ये वीडियो। तो चलिए शुरुआत करते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं बाय सर्चिंग अंकित अग्रवाल ऑफिशियल। और अगर आप अपनी यूपीएससी की प्रिपरेशन कर रहे हैं 2021-22 कभी के लिए, तो यहां पर आप हमारे study iq के यूपीएससी कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर आपको सभी कुछ, चाहे Static हो, करंट हो, हर एक मटेरियल एक जगह उपलब्ध करा दिया जाता है। चलिए यहां पर एग्जैक्टली देखते हैं थोड़ा सा इंट्रोडक्शन में। इंट्रोडक्शन में मैं एक दो मिनट में एक ओवरऑल इसका कॉन्टेक्स्ट बता दूंगा, पूरा क्या होने वाला है इस वीडियो में, तो आपको और अच्छे से आगे डिटेल में जानने में अच्छा लगेगा। तो ये जो क्राइसिस है, याद रखिएगा, ये शुरुआत हुआ था ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ अक्टूबर 1956, जब इजरायली आर्म्ड फोर्सेस ने egypt के अंदर, जो egypt का पूरा सिनाई पेनिनसुला है, Suez Canal की तरफ वो बढ़ने लग गए थे। बेसिकली यहां पर आप देख रहे हो कि ये आपका इजराइल है, तो वो Suez Canal की तरफ इधर आगे बढ़ने लग गए थे ताकि इसको कंट्रोल में वो ले सकें। तो तब से ये स्टार्ट हो जाता है। और उसका मेन कारण ये था, इजराइल इधर क्यों एंटर कर रहा था, क्योंकि जो egypt है उसने Suez Canal को नेशनलाइज्ड कर दिया था। याद रखिएगा, हमारे देश के अंदर जैसे बैंक्स का, बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया था, तो पहले वो बैंक प्राइवेट हुआ करते थे, लेकिन नेशनलाइज्ड करने का मतलब क्या है कि वो डायरेक्ट गवर्नमेंट के कंट्रोल में आ जाएंगी, मतलब गवर्नमेंट उस पर कंट्रोल कर लेगी। तो egypt के अंदर ये जो अब्दुल nasser हैं, उन्होंने यहां पर इसको नेशनलाइज कर दिया और इसी को देखते हुए इजराइल ने यहां पर एक तरह से अटैक करना स्टार्ट कर दिया था। तो बेसिकली ये इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट था क्योंकि उस समय भी अगर आप देखो तो टू थर्ड ऑफ जो ऑयल है, जो यूरोप का खपत होता है ऑयल का, वो आपका इसी रास्ते से जाता था। इजराइल के बाद जस्ट फ्रेंच और ब्रिटिश फोर्सेस भी उनको ज्वाइन कर लिया यहां पर पोर्ट पर। मैं सब कुछ आपको डिटेल में आगे बताऊंगा, लेकिन यहां पर एग्जैक्टली क्या हुआ कि इसकी वजह से यूनाइट जो सोवियत यूनियन है, यूएसएसआर जिसको हम कहते हैं रशिया, उसने यहां पर ऑलमोस्ट आ गया था वो वॉर में, ठीक है, लेकिन एंड मोमेंट पर चीजें सुधर गई थी, मतलब सॉल्व हो गया था, तो उतना ज्यादा वॉर पर नहीं आना पड़ा। लेकिन सोवियत यूनियन भी इसमें ऑलमोस्ट वॉर में आ गया था। अल्टीमेटली क्या हुआ, यहां पर जो egypt है वो विक्टोरियस, उसको जीत मिली और यहां पर जितने भी इजराइल था, आ, आ, आपके ब्रिटेन हो गया, फ्रेंच हो गया, सभी को विड्रॉ करना पड़ गया 1956 और अर्ली 1957 तक ये जो पूरा वॉर है एक तरह से खत्म हो गया। लेकिन ये पूरा वॉर आप कह सकते हो cold war, जो सुपर पावर्स हैं उस समय उनके बीच में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इवेंट माना जाता है। तो ये तो जस्ट एक समरी टाइप का हो गया, मैं आपको थोड़ा डिटेल में बताता हूं। यहां पर जो Suez canal है उसकी थोड़ी सी history जान लेते हैं। क्या ये अभी का ही है, क्या ये पिछले दो तीन सौ साल पुराना ही है? नहीं, मैं आपको बताऊं तो 1887 बीसी, याद रखिएगा मैं बीसी की बात कर रहा हूं, करीब चार हजार साल पहले की बात कर रहा हूं, जब ऋग्वेदा का पूरा टाइम स्टार्ट भी नहीं हुआ था। ऋग्वेदा आपका 1500 बीसी से स्टार्ट होता है, राइट। तो 1887 आप कह सकते हो जो ऑलमोस्ट हमारा इंडस वैली सिविलाइजेशन जब ऑलमोस्ट खत्म हो जाता है तब की बात मैं आपसे कर रहा हूं। उस समय जो रिजीम था आपका सेनोसरेट थ्री का, उस समय बेसिकली इसकी शुरुआत की जाती है, जो पूरा कैनाल है उसको बनाने की थोड़ी बहुत शुरुआत होती है कि चलो इधर से गुजरा जा सकता है। उसके बाद से कई सारे जो किंग्स राजा वगैरह आए थे उन्होंने इसको इंप्रूव करने की कोशिश की थी, एक्सपैंड करने की कोशिश की थी। काफी लंबे समय तक ऐसे चलता रहा, लेकिन बड़ी मात्रा में ऐसा नहीं हो पाया था। पिछले 300 साल पहले इसका जो कंस्ट्रक्शन है एक तरह से ये पिकअप करता है, आप कह सकते हो, क्योंकि आपको समझना होगा जिस जिस तरह से जो सोसाइटी है वो कॉम्प्लेक्स होती जा रही थी, सोसाइटी के अंदर जो ट्रेड है वो बढ़ रहा था, विश्व भर का व्यापार बढ़ने लगा था, इसकी वजह से ये जो रिक्वायरमेंट बढ़ी थी, इसकी वजह से यहां पर जो कंस्ट्रक्शन का पेस है पिछले 300 साल पहले वो आपका स्टार्ट हो जाता है। इनफैक्ट यहां पर जो नेपोलियन बोनापार्टे है तो 1799 में उसने भी एफर्ट किया था कि इस कनाल को बनाया जाए, लेकिन मेजरमेंट वगैरह को लेकर कुछ इनएक्यूरेसी हो गई थी तो चीजें हो नहीं पाई थी। फाइनली जाकर ये आप ध्यान रखिएगा, जो फ्रेंच डिप्लोमेट हैं और इंजीनियर हैं फर्डिनांड, तो उनके द्वारा उन्होंने यहां पर कन्विंस कर लिया इजिप्टियन वॉइसरॉय को सैद पाशा। अब सैद पाशा काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि आपको पता होगा ये जो पूरा कनाल है ये यहां से लेकर ऊपर तक, तो ऊपर वाला हिस्से में आप देखोगे तो ये आता है पोर्ट सैद, ठीक है, पोर्ट सैद, और जो नीचे वाला है यहां पर है आपका पोर्ट तौफिक। तो ये जो पोर्ट सैद है यहीं पर इन्हीं के नाम पर पड़ा था, क्योंकि उस समय ये जो आपके फर्डिनांड है उन्होंने कन्विंस कर लिया था egypt के वाइसरॉय को, सैद पाशा को, कि इसके ऊपर हमें कनाल का कंस्ट्रक्शन करना चाहिए। फाइनली जाकर 1858 में इसका कनाल का कंस्ट्रक्शन स्टार्ट होता है और ये जो कंपनी बना रही थी उस कंपनी का नाम था universal Suez ship canal company. तो ये आपको ध्यान रखना है। इस कंपनी के साथ ये डील हुआ कि जब ये ऑपरेशन में आ जाएगा कनाल, उस, उससे लेकर 99 साल तक वो उस कंपनी के अंडर में रहेगा और उसके बाद वो कंपनी क्या करेगी, जो egypt की सरकार है उसको हैंडओवर कर देगी। फाइनली जाकर ये जो कनाल है वो आपका 1869 में स्टार्ट हो जाता है। तो इससे आप अंदाजा लगा सकते हो, मतलब इस कंपनी के पास कब तक होना चाहिए था ये कनाल जो है वो 1868 के आसपास तक होना चाहिए, 99 इयर्स का जो लीज है, ठीक है, सॉरी 1968 जो 99 इयर्स का लीज है, राइट। तो यहां पर जो है ये होना चाहिए था, लेकिन जैसे हमें पता है कि 1956 का जो क्राइसिस हम पढ़ रहे हैं वो egypt के हाथ में आ जाता है, वो मैं आगे बताऊंगा आपको। लेकिन यहां पर नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि ये जो कंपनी है उसमें शेयर किसका था, क्योंकि जिसके पास शेयर होगा मतलब रेवेन्यू उसी के पास जाएगा उस कनाल को चलाने का। तो फ्रांस और ब्रिटेन, ये याद रखिएगा, ये जो कंपनी थी आपकी जो पूरे Suez canal को बनाई थी, उसको ऑपरेट कर रही थी, उसमें फ्रांस और ब्रिटेन का ही रोल था, उन्हीं के पास सबसे ज्यादा शेयर्स थे और जो भी प्रॉफिट होता था उधर से वो इनके पास जाता था। इनफैक्ट मैं आपको बता दूं 1936 के ट्रीटी के हिसाब से ब्रिटेन ने क्या किया था कि अपना एक काफी बड़ा जो फोर्सेज है उसको पूरे Suez canal पर लगा दिया था, मतलब कि Suez canal खतरा खतरा ना हो उसको, तो ब्रिटेन के यहां पर जो फोर्सेज वगैरह हैं उसको तैनात कर दिए गए थे। लेकिन आगे चलकर फिर से क्या हुआ 1954 में, ऑब्वियसली बात है भारत के अंदर अगर मैं कहता हूं कि किसी दूसरे कंट्री की फोर्स हमारे देश के अंदर आ रही है, गंगा रिवर के किनारे चल रही है, तो क्या आप, आप सहमत होगे? तो वहां पर क्या हुआ कि जो नेशनलिस्ट लोग थे उन्होंने काफी ज्यादा विरोध किया और सेवन ईयर की ट्रीटी साइन की गई थी egypt और ब्रिटेन के बीच में, उसमें यहां पर ब्रिटिश ट्रूप्स को विड्रॉ करना पड़ गया। तो ये विड्रॉ कर लिया गया 1954 में। आई होप कि दिस थिंग इज क्लियर. अब देखिए क्या होता है, 1956 में जो अब्दुल नसीर हैं उन्होंने अनाउंस कर दिया कि ये जो पूरा कनाल है उसको हम नेशनलाइज करने जा रहे हैं। अब इसका थोड़ा सा आपको ध्यान रखना पड़ेगा, मैंने आपको बताया था 99 ईयर का लीज था, 1968 तक तो मिनिमम चलना चाहिए था, लेकिन अब्दुल नसीर ने यहां पर कह दिया कि नहीं, हम अभी इसको ले लेंगे, इसको नेशनलाइज कर दे रहे हैं। और यहां पर मेन जो कारण बताया गया कि नेशनलाइज क्यों किया जा रहा है, क्योंकि egypt चाहता था कि जो नाइल रिवर है, जो नाइल रिवर आपकी बहती है यहां पर, उसके ऊपर एक डैम बनाना है उनको। ये जो पूरा नाइल का रिवर है आप देख रहे हो, इसके ऊपर एक डैम बनाना है, जिस डैम का नाम होगा आप देख पाओगे आसवान डैम। आसवान डैम बनाना था। लेकिन egypt थोड़ा सा परेशान इसलिए भी था क्योंकि पहले यूएस ने बोला था कि हम इसके लिए फंडिंग करेंगे डैम बनाने के लिए, लेकिन यहां पर यूएस यूनाइटेड स्टेट जो है वो बैकआउट कर जाता है, वो फंडिंग करने से मना कर देता है। इसके लिए जो अब्दुल नसीर थे वो यहां पर गुस्सा हो जाते हैं और फाइनली उनका कहना था कि हम खुद डैम बनाएंगे, इसके लिए हमें पैसा चाहिए, और पैसा कहां से आएगा कि Suez canal को नेशनलाइज कर देंगे, उससे जो भी रेवेन्यू आएगा वो रेवेन्यू हम अपने डैम बनाने में लगाएंगे। और ऑब्वियस सी बात है, क्या इससे ब्रिटेन खुश होगा? नहीं होगा, क्योंकि ब्रिटेन और फ्रांस कहां खुश हो पाएंगे। तो ब्रिटेन बहुत ज्यादा गुस्सा हो गया इसको लेकर कि हमसे ये जो पूरा डैम है वो एक तरह से छीना जा रहा है। तो यहां पर ब्रिटेन ने यहां पर क्या किया कि फ्रांस से मदद मांगी और इसराइल से मदद मांगी, और तीनों देश एक तरह से अटैक करने लग गए यहां पर egypt के ऊपर, और इसी को कहा जाता है suez crisis. तो ये अटैक का सिलसिला कैसे हुआ वो थोड़ा सा देख लेते हैं। सबसे पहले ये जो suez crisis मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ अक्टूबर को स्टार्ट हुआ था 1956। यहां पर सबसे पहले जो इसराइल है उसने पहला अटैक स्टार्ट किया egypt के ऊपर। अब अटैक कहने का मतलब क्या है कि ये जो कनाल है उसको कंट्रोल में लेना बेसिकली, क्योंकि egypt ने उसको नेशनलाइज कर दिया था और उसको अपने कंट्रोल में ले लिया था उस कनाल को। तो यहां पर अब इनकी बारी थी कि अब इसको वापस अपने कंट्रोल में ले। तो इजराइल ने सबसे पहले, ध्यान रखिएगा ब्रिटेन बहुत ज्यादा परेशान था लेकिन यहां पर मदद मांगी गई थी, तो इजराइल ने सबसे पहले इसको अटैक करने की कोशिश की और दो दिन के बाद, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, दो दिन के बाद ब्रिटेन और फ्रांस की जो आर्मी है वो इजराइल को ज्वाइन कर लेती है। अब देखिएगा ओरिजिनली अगर यहां पर प्लान बताया जाता है जो कि इजराइल, ब्रिटेन और फ्रेंच ये तीनों एक साथ अटैक करने की मतलब जो ओरिजिनल प्लान था, लेकिन यहां पर डिले कर दिया गया कुछ कारणों की वजह से ब्रिटेन और फ्रांस। और फाइनली जब ब्रिटेन और फ्रांस आए यहां पर egypt के अंदर अपनी आर्मी लेके, क्योंकि 1954 में ब्रिटेन की आर्मी चली गई थी, मैंने आपको बताया था, तो यहां पर ब्रिटेन की आर्मी आती है और सबसे पहले वो जो पोर्ट सैद है और पोर्ट फौज है उसका कंट्रोल ले लेते हैं। अब मैं आपको ये भी बता देता हूं, देखो ये छोटा सा पहले डायग्राम देखो, ये आपका कनाल है और जो सबसे ऊपर वाला पार्ट है ये पोर्ट सैद, मैंने आपको दिखाया था, ये मेडिटेरेनियन सी में जाकर खुलता है। तो लेफ्ट साइड वाला ये पोर्ट सैद है और राइट साइड वाला पोर्ट फौज है, दोनों के ऊपर एक तरह से कंट्रोल ले लिया जब ब्रिटेन और फ्रांस की आर्मी दो दिन के बाद वहां पर पहुंचती है। लेकिन ये जो दो दिन का गैप था इसमें क्या हुआ कि जो सोवियत यूनियन है यूएसएसआर, उसको फायदा हो गया, उसके पास टाइम मिल गया कि किस तरह से रिस्पॉन्ड करें, किस तरह से हम अपनी स्ट्रैटेजी को बनाएं। अब यूएसएसआर का रोल कहां से आ जाता है? मैंने आपको क्या बोला था कि क्योंकि यूएस बैकआउट कर गया था, जो डैम बनाना था यहां पर यूएस ने फंडिंग नहीं किया, इसकी वजह से जो सोवियत यूनियन है वो इसी तरह के मौके ढूंढ रहा था कि मिडिल ईस्ट के अंदर अगर उसको अपने फुटहोल्ड जमाने हैं मिडिल ईस्ट के अंदर तो वो क्या सहारा ले, तो इसी का वो सहारा ले लेता है यूएसएसआर जो है। और यहां पर चेकोस्लोवाकिया के थ्रू यहां पर egypt की गवर्नमेंट को जो आर्म्स की सप्लाईज वगैरह है वो स्टार्ट कर दिया था उसने ऑलरेडी 1955 से ही। और यहां पर यूएसएसआर की मदद से फाइनली जो आसवान डैम है वो बना दिया जाता है नाइल रिवर पर, मतलब कि जो भी प्रकरण हुआ था वो आसवान डैम आज भी अगर आप देखोगे तो नाइल रिवर पर आपको देखने को मिलेगा। तो यहां पर यूएसएसआर का रोल काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि egypt अगर खुद से अकेले चीजों को करने की कोशिश करता तो बहुत मुश्किल हो जाता, लेकिन दूसरी तरफ अगर उसके पास पावर होती, इनफैक्ट ये जो अब्दुल नसीर मैंने आपको बताया जो रूलर था egypt का उस समय, उसी ने एक तरह से स्टार्ट किया था जो नॉन अलायंस मूवमेंट आपने सुना होगा एनएएम के बारे में, जिसमें हमारे जो पहले प्राइम मिनिस्टर जवाहरलाल नेहरू जी थे वो भी बहुत ज्यादा इंटरेस्टेड थे। तो यहां पर वो बताया तो नॉन अलायंस मूवमेंट बताया जाता था, लेकिन जिस तरह से भारत काफी हद तक यूएसएसआर की तरफ टिल्ट था, वैसे ही egypt भी आप कह सकते हो यूएसएसआर की तरफ टिल्ट हो गया था। तो यूएसएसआर का भी काफी इंपॉर्टेंट रोल आ जाता है, जिसकी वजह से egypt को एक तरह से हौसला मिल जाता है। फाइनली आप देखोगे तो यूएसए का क्या रोल था, ये काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि यूएसए जिस तरफ होगा एक तरह से वो पलड़ा काफी भारी हो जाता है। यूएसए के प्रेसिडेंट जो उस समय थे ड्वाइट eisenhower, ये आप नाम ध्यान रखिएगा, उनकी जो एडमिनिस्ट्रेशन थी उन्होंने बहुत ही मेजर्ड तरीके से स्टेप्स लिए। मतलब डायरेक्टली ब्रिटेन और फ्रांस को वैसे तो सपोर्ट करना चाहिए था, लेकिन एक्चुअल में अगर आप देखोगे तो वो काफी ज्यादा नाराज हो गया था ब्रिटेन से। अब यहां पर क्या हुआ कि एक तो सोवियत यूनियन लगातार धमकी दे रहा था कि हम न्यूक्लियर अटैक वगैरह करेंगे, इसको लेकर यूएसए ने यह कहा कि नहीं, आप इस तरह की बातें मत करो, इसकी वजह से यहां पर जो है चीजें और ज्यादा खराब हो सकती हैं। यहां पर इनफैक्ट जो eisenhower है उन्होंने वार्निंग दे दिया था ब्रिटेन को, फ्रांस को, इजरायलीज को कि आप अपना जो पूरा कैंपेन कर रहे हो egypt के अंदर, आप वहां से विड्रॉ कर लो, ये ठीक नहीं होगा। क्योंकि eisenhower अगर आप देखोगे तो वो ब्रिटेन से नाराज थे, क्योंकि यू, उन, ब्रिटेन ने यूनाइटेड स्टेट्स को इन्फॉर्म नहीं किया था इन सब के बारे में कि ब्रिटेन यहां पर अटैक करने वाला है egypt के अंदर। तो ब्रिटेन ने जो है अनाउंसमेंट बताया नहीं था, लूप में नहीं रखा था यूनाइटेड स्टेट्स को, तो यूनाइटेड स्टेट्स ऑलरेडी नाराज हो गया था और यूएस ने एक तरह से थ्रेटन कर दिया था ये जो तीन देश हैं ब्रिटेन, फ्रांस और इसराइल को कि अगर आप ऐसा नहीं करोगे तो हम आपके ऊपर सैंक्शंस लगा देंगे। और ये जो थ्रेटनिंग है वो एक तरह से काम कर गई। ब्रिटेन, फ्रांस ने अपनी जो आर्मी है उसको दिसंबर तक, 1856 के दिसंबर तक ही विड्रॉ कर लिया और इसराइल के ऊपर थोड़ा और प्रेशर बनाया गया, तो मार्च 1957 आते आते इसराइल ने भी फाइनली वहां से विड्रॉ कर लिया। तो ये पूरा प्रकरण रहा है जिसकी वजह से आपका जो egypt है उसके कंट्रोल में वो पूरा जो कनाल है आ गया, क्योंकि यहां पर ये तीनों जो आर्मीज थी मार्च 1957 आते आते उन्होंने विड्रॉ कर लिया। इनफैक्ट यहां पर एक बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज मैं आपको ये भी बताता हूं कि जो यूएन का पीस कीपिंग फोर्स अक्सर आप सुनते होंगे, जिसमें भारत की तरफ से बहुत सारे हमारे जो आर्मी जवान है वो वहां पर जाते हैं, पार्टिसिपेट करते हैं। विश्व भर में कहीं पर कोई दिक्कत होती है तो यूएन के पीस कीपिंग फोर्स को रखा जाता है। पहली बार पीस कीपिंग फोर्स का यूज जो है वो यहीं पर किया गया था। यहां पर जो आपके हॉस्टिलिटीज देखने को मिल रही थी, विड्रॉल करवाना था, तो इसके लिए पीस कीपिंग फोर्स सिनाई जो पेनिनसुला है, पूरा रीजन है, वहां पर लगाया गया था ताकि चीजें स्मूथ तरीके से चलती रहें। आगे चलकर भी क्या हुआ कि ये जो पीस कीपिंग फोर्स है वो वहीं पर तैनात था। और मैं आगे तो अभी नहीं जाऊंगा वीडियो में, क्योंकि 1967 आपको याद होगा सिक्स डे वॉर ये पूरा चला था, जिसमें egypt चाहता था कि ये फोर्स चली जाए और इसराइल के साथ काफी बड़ा वॉर हुआ था और बहुत लंबे समय तक चला था। 1974 आते आते वापस से फिर इसको स्टार्ट किया था Suez Canal, वो एक अलग पूरा मुद्दा है। लेकिन यहां पर 1956 का जो क्राइसिस है आपको समझ में आ गया होगा। इसकी वजह से क्या हुआ, जो अब्दुल नसीर है वो बहुत ज्यादा पावरफुल हो गया, एक हीरो की तरह egypt के अंदर उसको मानने लग गए, पूरा जो नेशनलिस्ट मूवमेंट है, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है इतनी बड़ी जीत दिलाई थी, जो कनाल था उसको अपने अंडर में ले आया, जो डैम बनाना था वो डैम का भी काम हो गया। लेकिन इसराइल का क्या हुआ, अभी इसराइल का मैं आपको बताता हूं। इसराइल चाहता था कि ये कंट्रोल में ले ले, ठीक है, लेकिन इसराइल को कंट्रोल नहीं मिला, अल्टीमेटली यहां पर जाना पड़ा, इसराइल वापस चला गया। तो जो पूरा सिनाई पेनिनसुला है ये आपका आ गया। लेकिन इसराइल के लिए भी जरूरी था कि वो अपने गुड्स की मूवमेंट कर सके। तो यहां पर आप देखोगे इसराइल का एक पोर्ट है इलैट, ठीक है, तो यहां पर पोर्ट की मदद से वो इधर एंटर कर सके, क्योंकि यहां पर अगर आप देखो तो ये जो आपका सऊदी अरब है और यहां पर egypt है आपका, इन दोनों के बीच में आपको देखने को मिल रहा होगा। ये ये आपका एक डिस्प्यूटेड आइलैंड है, यहां पर बताया जाता है।
तो इजराइल को राइट्स दे दिया गया कि आप अपने गुड्स को इधर से ले जा सकते हो। तो इजराइल के ये एक थोड़ा सा फायदा हो गया था कि चलो ठीक है, एटलीस्ट मैं यहां से गुड्स को ले जा सकता हूं। तो इजराइल को ये राइट्स दिया गया था, लेकिन जो इजराइल चाहता था कि इसका कंट्रोल हो वो यहां पर नहीं हो पाता है। तो ये पूरा वीडियो था दोस्तों suez crisis के बारे में। आई होप कि काफी कुछ आपको इसके बारे में जानने को मिला होगा। जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन करते हैं। यहां पर आपको बताना है कि कौन सा पहला अरब देश, फर्स्ट अरब कंट्री था जिसने ऑफिशियली रिकॉग्नाइज किया था द स्टेट ऑफ इजराइल को। ठीक है, इजराइल का अस्तित्व जो है ऑफिशियली किसने रिकॉग्नाइज किया था? इसका जो राइट आंसर है आपको हमेशा की तरह इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही। अगर आप इंस्टा पे नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से अभी आप इसका राइट आंसर ले सकते हैं विद एक्सप्लेनेशन। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। अगर आप मुझसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं, कोई भी कोर्स परचेज करना चाहते हैं, study iq ऐप पर जा सकते हैं। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.